आप सुन रहे हैं हिंदी साहित्यकार संतोष श्रीवास्तव जी का लिखा अनूठा उपन्यास, कैथरीन और नागा साधुओं की रहस्यमयी दुनिया, धारावाहिक रूप से। Aaj Suniye भाग-8। वार्तालाप के बीच महाकाल गिरी ने कमंडल में से पानी पी लिया। उसका गला सूख रहा था। मौन रहकर तपस्या करने वाले साधु इतना अधिक प्रवचन एक साथ देना कष्टकारी समझते हैं। फिर भी कैथरीन जैसी जिज्ञासु हो तो बताने में आनंद ही आता है। वो बताने लगा। उज्जैनी पश्चिम बंगाल के उज्जैनी नामक स्थान पर है, जहाँ माता की दाईं कलाई गिरी थी। इसकी शक्ति है मंगल चंद्रिका और भैरव को कपिलांबर कहते हैं। त्रिपुर सुंदरी त्रिपुरा के राधा किशोरपुर गांव के माता बाढ़ी पर्वत शिखर पर स्थित है, जहां सती माता का दायां पैर गिरा था। इसकी शक्ति है त्रिपुर सुंदरी और भैरव को त्रिपुरेश कहते हैं। भवानी बांग्लादेश चंद्रनाथ पर्वत पर छत्राल अर्थात चट्टल या चहल में स्थित है, जहां सती माता की दाईं भुजा गिरी थी। भवानी इसकी शक्ति हैं व भैरव को चंद्रशेखर कहते हैं। भ्रामरी पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी के त्रिस्रोत स्थान पर स्थित है, जहां सती माता का बायां पैर गिरा था। इसकी शक्ति है भ्रामरी और भैरव को अंबर और भैरवेश्वर कहते हैं। कामाख्या असम के कामगिरी में स्थित नीलांचल पर्वत के कामाख्या स्थान पर स्थित है, जहां सती माता का योनि भाग गिरा था। कामाख्या इसकी शक्ति है वह भैरव को उमानंद कहते हैं। कामाख्या देवी जागृत देवी हैं। वैसे तो सभी शक्तिपीठ की देवियां जागृत मानी जाती हैं, लेकिन कामाख्या देवी बिल्कुल धरती पर जन्म ली हुई स्त्री की तरह हर महीने रजस्वला भी होती हैं और उनके खून से रंगे कपड़े भक्तगण बड़ी श्रद्धा से एक एक टुकड़ा लेते हैं। हर महीने तीन दिन तक उनका मंदिर बंद रहता है। इस दौरान उनके दर्शन करना निषेध है। कामाख्या मंदिर सभी शक्तिपीठों का महापीठ माना जाता है। इस मंदिर में देवी दुर्गा या माँ अम्बे की कोई मूर्ति या चित्र आपको दिखाई नहीं देगी, बल्कि मंदिर में कुंड बना है जो कि हमेशा फूलों से ढका रहता है। इस कुंड से हमेशा ही जल निकलता रहता है। चमत्कारों से भरे इस मंदिर में देवी की योनि की पूजा की जाती है और योनि भाग के यहाँ होने से माता यहाँ रजस्वला भी होती हैं। दूसरे शक्तिपीठों की अपेक्षा कामाख्या देवी मंदिर में प्रसाद के रूप में लाल रंग का गीला कपड़ा दिया जाता है। कहा जाता है कि जब माँ को तीन दिन का रजस्वला होता है तो सफ़ेद रंग का कपड़ा मंदिर के अंदर बिछा दिया जाता है। तीन दिन बाद जब मंदिर के दरवाजे खोले जाते हैं तब वो वस्त्र माता के रज से लाल रंग से भीगा होता है। इस कपड़े को अम्बुवाची वस्त्र कहते हैं। इसे ही भक्तों को प्रसाद के रूप में दिया जाता है।
ये कैसे संभव है नरोत्तम गिरी? कैथरीन ने आश्चर्य से पूछा। भारत की धरती इसी तरह के आश्चर्यों से भरी है माता, पुरोहित जी ने कहा। अब देखिए ना, ये भी कम आश्चर्य नहीं है कि आप सात समंदर पार से भारत आई हैं, हम नागाओं पर रिसर्च करने, काम करने और लिखने। नहीं, ये आश्चर्य नहीं है, ये भारत की अन्य देशों में महत्ता का सबूत है। आगे बताइए महाकालगिरी, अभी तो बहुत से शक्तिपीठ बाकी हैं, कैथरीन ने मुस्कुराते हुए कहा। कहने की देर थी कि महाकाल गिरी तत्काल ही बताने लगा। प्रयाग उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के संगम तट पर स्थित है ललिता शक्तिपीठ, जहाँ सती माता के हाथ की अंगुली गिरी थी। इसकी शक्ति है ललिता और भैरव को भव कहते हैं। जयंती बांग्लादेश के खासी पर्वत पर स्थित है। जयंती मंदिर नाम से जहाँ सती माता की बाईं जंघा गिरी थी, इसकी शक्ति है जयंती और भैरव को क्रमदीश्वर कहते हैं। योगाध्या पश्चिम बंगाल के योगाध्या स्थान पर स्थित है, जहाँ सती माता के दाएं पैर का अंगूठा गिरा था। इसकी शक्ति है भूतदात्री और भैरव को क्षीर खंडक कहते हैं। काली पीठ कोलकाता के काली घाट में स्थित है, जहाँ सती माता के बाएं पैर का अंगूठा गिरा था। इसकी शक्ति है कालिका और भैरव को नकुशील कहते हैं। किरीट विमला पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले के किरीट कोण ग्राम के पास स्थित है, जहाँ सती माता का मुकुट गिरा था। इसकी शक्ति है विमला व भैरव को संवत्र कहते हैं। विशालाक्षी यूपी के काशी में मणिकर्णिका घाट पर स्थित है, जहाँ सती माता के कान के मणिजड़ित कुंडल गिरे थे। शक्ति है विशालाक्षी मणिकर्णी व भैरव को काल भैरव कहते हैं। अच्छा, अंगों के अलावा जेवर गिरने से भी शक्तिपीठ बन गए? कैथरीन के इस प्रश्न का किसी के पास उत्तर नहीं था, इसलिए महाकाल गिरी ने अपना वक्तव्य जारी रखा। कन्याश्रम नामक स्थान पर सती माता का पृष्ठ भाग गिरा था। इसकी शक्ति है सर्वाणी और भैरव को निमिष कहते हैं। सावित्री शक्तिपीठ हरियाणा के कुरुक्षेत्र में है, जहाँ सती माता की एड़ी अर्थात गुल्फ गिरी थी। इसकी शक्ति है सावित्री और भैरव को स्थाणु कहते हैं। गायत्री अजमेर के निकट पुष्कर के मणिबंध स्थान के गायत्री पर्वत पर स्थित है, जहाँ सती माता के दो मणिबंध गिरे थे। इसकी शक्ति है गायत्री और भैरव को सर्वानंद कहते हैं। श्री शैल बांग्लादेश के शैल नामक स्थान पर स्थित है, जहाँ सती माता का गला अर्थात ग्रीवा गिरा था। इसकी शक्ति है महालक्ष्मी और भैरव को शंबरानंद कहते हैं। कांची देवगर्भा पश्चिम बंगाल के कोपई नदी तट पर कांची नामक स्थान पर स्थित है, जहाँ सती माता की अस्थि गिरी थी। इसकी शक्ति है देवगर्भा और भैरव को रूरू कहते हैं। काल माधव मध्य प्रदेश के सोन नदी तट के पास स्थित है, जहाँ सती माता का बायां नितंब गिरा था, जहाँ एक गुफा है। इसकी शक्ति है काली और भैरव को असितांग कहते हैं।
शोण देश मध्य प्रदेश के शोण देश स्थान पर स्थित है। शोणाक्षी, जहाँ सती माता का दायां नितंब गिरा था। इसकी शक्ति है नर्मदा और भैरव को भद्रसेन कहते हैं। शिवानी उत्तर प्रदेश के चित्रकूट के पास रामगिरी स्थान पर स्थित है, जहाँ सती माता का दायां वक्ष गिरा था। इसकी शक्ति है शिवानी और भैरव को चंड कहते हैं। वृंदावन के भूतेश्वर स्थान पर स्थित है उमा, जहाँ सती माता के गुच्छ और चूड़ामणि गिरे थे। इसकी शक्ति है उमा और भैरव को भूतेश कहते हैं। शुचि नारायणी कन्याकुमारी तिरुवनंतपुरम मार्ग पर है। वहाँ शुचि तीर्थम शिव मंदिर है, जहाँ पर सती माता के दंत ऊर्ध्व दंत गिरे थे। शक्ति नारायणी और भैरव संहार हैं। वाराही पंचसागर। हाँ, ये अज्ञात स्थान पर है, इसका पता अभी तक नहीं चला है। नरोत्तम गिरी ने जानकारी देते हुए आगे बताया, इधर तो सती माता के निचले दंत अर्थात अधोदंत गिरे थे और इसकी शक्ति है वराही और भैरव को महारुद्र कहते हैं। और अपर्णा शक्तिपीठ तो सरहद के उस पार बांग्लादेश के भवानीपुर गांव के पास करतोया तट स्थान पर है, जहां सती माता की पायल गिरी थी। इसकी शक्ति अपर्णा और भैरव को वामन कहते हैं। कैथरीन इतनी विस्तृत जानकारी सुनकर अवाक थी। केवल महाकाल गिरी ही नहीं, अष्टकौशल गिरी और नरोत्तम गिरी भी सभी जानकारी रखते हैं। कमाल है, वो तीनों की विद्वता की कायल हो गई। महाकाल गिरी आगे के शक्तिपीठ बताने लगे। श्री सुंदरी लद्दाख के पर्वत पर स्थित हैं, जहाँ सती माता के दाएं पैर की पायल गिरी थी। इसकी शक्ति है श्री सुंदरी और भैरव को सुंदरानंद कहते हैं। हमने लद्दाख देखा है, पर इस स्थान से अपरिचित रहे, कैथरीन ने कहा। अगर देखना है तो दोबारा जाना पड़ेगा माता। जरूर जाएंगे पुरोहित जी। कितने शक्तिपीठ हो गए महाकाल गिरी? छत्तीस हो गए। कापालिनी सैंतीसवां शक्तिपीठ है, जो पश्चिम बंगाल के पूर्वी मेदिनीपुर के पास तामलुक स्थित विभाष स्थान पर स्थित है, जहां माता की बाईं एड़ी गिरी थी। इसकी शक्ति है कपालिनी अर्थात भीमरूप और भैरव को शर्वानंद कहते हैं। चंद्रभागा गुजरात के जूनागढ़ प्रभास क्षेत्र में स्थित है, जहां सती माता का उदर गिरा था। इसकी शक्ति है चंद्रभागा और भैरव को वक्रतुंड कहते हैं। अवंती उज्जैन नगर में क्षिप्रा नदी के तट के पास भैरव पर्वत पर स्थित है, जहां सती माता के ओष्ठ गिरे थे। इसकी शक्ति है अवंती और भैरव को लंबकर्ण कहते हैं। भ्रामरी महाराष्ट्र के नासिक नगर स्थित गोदावरी नदी घाटी पर स्थित जन स्थान पर स्थित है, जहां सती माता की ठोड़ी गिरी थी। शक्ति है भ्रामरी और भैरव है विकटाक्ष।
सर्वशैल स्थान आंध्र प्रदेश के कोटलिंगेश्वर मंदिर के पास स्थित है, जहाँ सती माता के वाम गंड अर्थात गाल गिरे थे। इसकी शक्ति है राकिनी और भैरव को वत्सनाभम कहते हैं। गोदावरी तीर शक्तिपीठ है, यहाँ माता के दाहिने गाल गिरे थे। इसकी शक्ति है विश्वेश्वरी और भैरव को दंडपाण कहते हैं। रत्नावली कुमारी बंगाल के हुगली ज़िले के रत्नाकर नदी के तट पर स्थित है, जहाँ सती माता का दायां स्कंध गिरा है। इसकी शक्ति है कुमारी और भैरव को शिव कहते हैं। उमा देवी भारत नेपाल सीमा पर जनकपुर रेलवे स्टेशन के निकट मिथिला में स्थित है, जहाँ सती माता का बायां स्कंध गिरा था। इसकी शक्ति है उमा और भैरव को महोदर कहते हैं। कालिका तारा पीठ पश्चिम बंगाल के वीरभूम ज़िले के नलहाट स्टेशन के निकट नलहाटी में स्थित है, जहाँ सती माता के पैर की हड्डी गिरी थी। इसकी शक्ति है कालिका देवी और भैरव को योगेश कहते हैं। जय दुर्गा कर्नाट ये स्थान भी अज्ञात है। यहाँ सती माता के दोनों कान गिरे थे। इसकी शक्ति है जय दुर्गा और भैरव को अभिरु कहते हैं। वक्रेश्वर महिष मर्दिनी पश्चिम बंगाल के वीरभूम ज़िले में पापहर नदी के तट पर स्थित है, जहाँ सती माता का भ्रूमध्य अर्थात मन गिरा था। शक्ति है महिष मर्दिनी व भैरव वक्रनाथ हैं। यशोरेश्वरी बांग्लादेश के खुलना ज़िले में स्थित हैं, जहाँ सती माता के हाथ और पैर गिरे थे। इसकी शक्ति है यशोरेश्वरी और भैरव को चंड कहते हैं। फुल्लरा पश्चिम बंगाल के लाभपुर स्टेशन से दो किलोमीटर दूर अट्टहास स्थान पर स्थित है, जहाँ सती माता के ओष्ठ गिरे थे। इसकी शक्ति है फुल्लरा और भैरव को विश्वेश कहते हैं। भले ही सती देवी थी, लेकिन थी तो एक स्त्री। एक स्त्री के शरीर के इतने टुकड़े, क्या इससे अधिक व्यथित कर देने वाली कोई बात हो सकती है? आपको नहीं लगता कि भगवान विष्णु सुदर्शन चक्र का इस्तेमाल कभी-कभी गलत भी कर लेते हैं? इस तरह तो कभी सोचा नहीं देवी। इस पर अवश्य सोचा जा सकता है और इस पर तर्क भी दिए जा सकते हैं। नरोत्तम गिरी के कहने पर कैथरीन ने इस बात का समर्थन किया। हाँ अवश्य, भविष्य में कभी इस पर हम वाद विवाद करेंगे। पहले सभी शक्तिपीठों के बारे में महाकालगिरी से जान लेते हैं। बताइए महाकालगिरी जी। महाकालगिरी आगे बताने लगा। नंदिनी पश्चिम बंगाल के वीरभूम ज़िले के नंदीपुर स्थित बरगद के वृक्ष के समीप स्थित है, जहाँ सती माता के गले का हार गिरा था। शक्ति नंदिनी व भैरव नंदिकेश्वर हैं। इंद्राक्षी श्रीलंका में संभवतः त्रिंकोमाली में स्थित है, जहाँ सती माता की पायल गिरी थी। इसकी शक्ति है इंद्राक्षी और भैरव को राक्षेश्वर कहते हैं।
अंबिका विराट भी अज्ञात स्थान पर है, जहाँ सती माता के पैर की अंगुली गिरी थी। इसकी शक्ति है अंबिका और भैरव को अमृत कहते हैं। ये बावनवा शक्तिपीठ है। इसके अलावा पटना गया इलाके में भी कहीं मगध शक्तिपीठ माना जाता है, पर इसे मान्यता नहीं मिली। इनमें से कुछ शक्तिपीठ तो अघोरियों की साधना के लिए सर्वश्रेष्ठ माने गए हैं। हाँ नरोत्तम गिरी जी, उनमें से तारापीठ का शमशान बहुत महत्वपूर्ण है। तारापीठ किसे कहते हैं? शक्तिपीठ का ही दूसरा नाम है माता। कोलकाता से 180 किलोमीटर दूर स्थित तारापीठ धाम की विशेषता वहाँ का महाशमशान है। वीरभूम की तारापीठ अर्थात शक्तिपीठ अघोर तांत्रिकों का तीर्थ है। यहाँ आपको हजारों की संख्या में अघोर तांत्रिक मिल जाएंगे। तंत्र साधना के लिए जानी मानी जगह है तारापीठ, जहाँ की आराधना पीठ के निकट स्थित शमशान में हवन किए बगैर पूरी नहीं मानी जाती। काली घाट को तांत्रिकों का गढ़ माना जाता है। दूसरा महत्वपूर्ण स्थान है कामाख्या देवी का मंदिर, जो असम के नीलांचल पर्वत पर स्थित है। प्राचीन काल से सतयुगीन तीर्थ कामाख्या वर्तमान में तंत्र सिद्धि का सर्वोच्च स्थल है। कालिका पुराण तथा देवी पुराण में कामाख्या शक्तिपीठ को सर्वोत्तम कहा गया है और यह भी तांत्रिकों का गढ़ है। तीसरा है रजरप्पा का शमशान। रजरप्पा में छिन्नमस्ता देवी का स्थान है। रजरप्पा की छिन्नमस्ता को बावन शक्तिपीठों में शुमार किया जाता है, लेकिन जानकारों के अनुसार छिन्नमस्ता दस महाविद्याओं में से एक है। उनमें पांच तांत्रिक और पांच वैष्णवी हैं। तांत्रिक महाविद्याओं में कामरूप कामाख्या की षोडशी और तारापीठ की तारा के बाद इनका स्थान आता है। चौथा है चक्र तीर्थ का शमशान, जो मध्य प्रदेश के उज्जैन में चक्र तीर्थ नामक स्थान पर है और गढ़ कालिका का स्थान तांत्रिकों का गढ़ माना जाता है। उज्जैन में काल भैरव और विक्रांत भैरव भी तांत्रिकों का मुख्य स्थान माना जाता है। वैसे तो सभी बावन शक्तिपीठ तो तांत्रिकों की सिद्ध भूमि है ही, इसके अलावा कालिका के सभी स्थान, बगलामुखी देवी के सभी स्थान और दस महाविद्या माता के सभी स्थान को तांत्रिकों का गढ़ माना गया है। कुछ कहते हैं कि त्र्यंबकेश्वर भी तांत्रिकों का तीर्थ है। कहते नहीं बल्कि है पुरोहित जी, त्र्यंबकेश्वर तांत्रिकों का महत्वपूर्ण स्थान है, नरोत्तम गिरी ने कहा। कैथरीन को और भी बताने की इच्छा से नरोत्तम गिरी ने बताया, और महाकाल गिरी तंत्र की मुख्य दस देवियां भी हैं, जिन्हें दस महाविद्या कहा जाता है। काली, तारा, षोडशी अर्थात त्रिपुर सुंदरी, भुवनेश्वरी, छिन्नमस्ता, त्रिपुर भैरवी, धूमावती, बगलामुखी, मातंगी और कमला।
इन सभी महाविद्याओं की आराधना तांत्रिक करते हैं। मैं गई तो नहीं हूँ, लेकिन जम्मू के कटरा स्थित वैष्णो देवी के मंदिर के दर्शनों के बाद भैरव बाबा के मंदिर भी दर्शनों के लिए जाना पड़ता है, जिसे आवश्यक भी कहा गया है। ये भैरव बाबा कौन है? भैरव बाबा को शिव का अंश अवतार माना जाता है देवी कैथरीन, और ये तांत्रिकों के प्रमुख पूजनीय भगवान हैं। इन्हें शिव के दस रुद्रावतारों में से एक माना गया है। भैरव के आठ रूप हैं: असितांग भैरव, चंड भैरव, रूरू भैरव, क्रोध भैरव, उन्मत्त भैरव, कपाल भैरव, भीषण भैरव, संहार भैरव। और शिव के दस रुद्रावतार कौन से हैं नरोत्तम गिरी महंत? महाकाल, तार, बाल भुवनेश, षोडश श्री विद्येश, भैरव, छिन्नमस्तक, धूमवान, बगलामुख, मातंग और कमल। ये दस रुद्रावतार माने गए हैं। वाह, क्या बात है नरोत्तम गिरी, आपके जिह्वा पर नाम विराजमान है। हाँ महाकाल गिरी, गहन अध्ययन किया है मैंने इन सभी विषयों का। अघोर संप्रदाय के व्यक्ति शिव जी के अनुयायी होते हैं। इनके अनुसार शिव स्वयं में संपूर्ण हैं और जड़ चेतन समस्त रूपों में विद्यमान हैं। इस शरीर और मन को साध कर और जड़ चेतन और सभी स्थितियों का अनुभव करके और इन्हें जानकर मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है। आगे आप बताएँ महाकालगिरी, आपके मुख से सुनना अच्छा लगता है। महाकालगिरी प्रतीक्षा में ही था कि कोई उससे बोले और वो आगे बताए। मेरे अहोभाग्य, आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही है। माता, अघोर संप्रदाय के साधक समदृष्टि के लिए नरमुंडों की माला पहनते हैं और नरमुंडों को पात्र के तौर पर प्रयोग भी करते हैं। चिता की भस्म का शरीर पर लेपन और चिताग्नि पर भोजन पकाना इत्यादि सामान्य कार्य हैं। अघोर दृष्टि में स्थान भेद भी नहीं होता, अर्थात महल या शमशान घाट एक समान होते हैं। आप वाराणसी जरूर जाना माता, और काशी विश्वनाथ और भैरव बाबा के दर्शन अवश्य करना, अष्ट कौशलगिरी ने कैथरीन से कहा। हाँ, मैं अवश्य जाऊंगी वहाँ। मुझे तो पूरा भारत ही सतयुग के दौर का सा लगता है। जगह जगह मंदिर, जगह जगह आध्यात्मिक क्रियाएं, कथाएं, इतने सारे ग्रंथ, इतने सारे पंथ, इतना सब कुछ समझने में तो ये जन्म काफ़ी नहीं है। कैथरीन ने अपनी आंखों में अपार श्रद्धा प्रकट करते हुए कहा। न जाने कितने युगों से हमारे ऋषि मुनियों, तपस्वियों की खोज संधान और तपस्या का परिणाम है ये सब। हम तो बूंद मात्र ही समझ पाए हैं माता।
वाराणसी को भारत के सबसे प्रमुख अघोर स्थान के तौर पर मानते हैं। भगवान शिव की स्वयं की नगरी होने के कारण यहाँ विभिन्न अघोर साधकों ने तपस्या भी की है। यहाँ बाबा कीनाराम का स्थल एक महत्वपूर्ण तीर्थ भी है। काशी के अतिरिक्त गुजरात के जूनागढ़ का गिरनार पर्वत भी एक महत्वपूर्ण स्थान है। जूनागढ़ को अवधूत भगवान दत्तात्रेय के तपस्या स्थल के रूप में जानते हैं। अघोर पंथ की तीन शाखाएँ प्रसिद्ध हैं, औघड़, सरभंगी, घुरे। इनमें से पहली शाखा में जो औघड़ आए, वे कीनाराम बाबा के गुरु थे। कुछ लोग इस पंथ को गुरु गोरखनाथ के भी पहले से प्रचलित बतलाते हैं और इसका संबंध शैव मत के पाशुपत अथवा कालामुख संप्रदाय के साथ जोड़ते हैं। इस पंथ को साधारणतः औघड़ पंथ भी कहते हैं। इसके अनुयायियों में सभी जाति के लोग मुस्लिम तक हैं। विलियम क्रुक ने अघोर पंथ के सर्वप्रथम प्रचलित होने का स्थान राजपूताना के आबू पर्वत को बतलाया है, किंतु इसके प्रचार का पता नेपाल, गुजरात एवं समरकंद जैसे दूर स्थानों तक भी चलता है और इसके अनुयायियों की संख्या भी कम नहीं है। वाह, ग्रेट, अद्भुत है अघोर पंथ। असम, जिसे कभी कामरूप प्रदेश के नाम से भी जाना जाता था, ऐसा ही एक स्थान है जहाँ रात के अंधेरे में शमशान भूमि पर तंत्र साधना कर पारलौकिक शक्तियों का आह्वान किया जाता है। यहाँ होने वाली तंत्र साधनाएँ पूरे भारत में प्रचलित हैं। यूँ तो असम में अभी भी कुछ संप्रदायों में मात्र सत्तात्मक व्यवस्था चलती है, लेकिन कामरूप में इस व्यवस्था की महिलाएँ तंत्र विद्या में बेहद निपुण हुआ करती थीं। तारापीठ। तारापीठ को तांत्रिकों, मांत्रिकों, शाक्तों, शैवों, कापालिकों, औघड़ों आदि सब में समान रूप से प्रमुख और पूजनीय माना जाता है। इस स्थान पर सती माता की आँखें भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र से कटकर गिरी थीं, इसलिए ये शक्तिपीठ बन गया। और सुनिए माता, प्रयागराज जहाँ कुंभ का मेला भरता है, सैकड़ों वर्ष पहले जब प्रयागराज पूरी तरह से घनघोर जंगल व वनस्पतियों का केंद्र था, तब तीनों ओर नदियों से घिरा व गंगा, यमुना, सरस्वती का ये मिलन क्षेत्र व आध्यात्मिक स्थल हमेशा से देवताओं व साधु संतों को अपनी ओर आकर्षित करता रहता था। मान्यता है कि 400 साल से अधिक समय पहले एक औघड़ साधु शिव की आज्ञा अनुसार प्रयागराज आए। घनघोर जंगल के बीच उन्होंने मिट्टी से ही शिवलिंग स्थापित किया और वहीं पर अपनी धुनी रमा दी। जब लोगों का इस निर्जन वन क्षेत्र में आने जाने का क्रम बढ़ गया और लोग इस दिव्य स्थल पर दर्शन करने के लिए आने लगे तो अचानक रहस्यमय तरीके से वो औघड़ साधु गायब हो गए।
औघड़ साधु के बारे में सिर्फ लोगों को इतना पता था कि वो कैलाश पर्वत से आए थे और उसके बाद लोगों ने उन्हें कभी नहीं देखा। जनश्रुति है कि हर रात्रि में औघड़ साधु यहाँ विश्राम करते हैं और सुबह शिवलिंग के आसपास साफ सफाई और भगवान का सर्वप्रथम पूजन करते हैं। सुबह मंदिर जाने वाले इस बात का हमेशा से दावा करते हैं, लेकिन अब खुली आंखों से कोई भी उस औघड़ साधु को नहीं देख पाता है। इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग को उसी औघड़ साधु के नाम पर कमौरी महादेव के रूप में प्रसिद्धि मिली है। अब इस जगह पर एक सुंदर मंदिर बन चुका है। बेहद ही शांत वातावरण में आश्चर्यजनक तरीके से यहाँ विभिन्न फूलों की सुगंध की अनुभूति होती है, लेकिन यहाँ फूलों का स्रोत कहाँ है आज तक कोई नहीं जान पाया है। यहाँ आसपास न फूलों के बाग हैं, न कुछ ऐसा जिसे फूलों की महक का कारण बताया जा सके। लोग इसे चमत्कार मानते हैं और ये इसकी ख्याति को चार चांद लगाता है। कमौरी महादेव के दर्शन के लिए देश विदेश से लोग आते हैं। अपनी तरफ से अष्ट कौशलगिरी ने कैथरीन को अघोरियों की सारी जानकारी दे दी थी। जानकारी देते हुए वो कई बार अतीत में गोते लगाता रहा, सोचता रहा, अच्छा हुआ उसने अघोरी पंथ त्याग कर नागा पंथ अपना लिया। उसे लगता है अब वो ईश्वर के अधिक नज़दीक है। इस समय गुफा में धूनी में चटकती लकड़ियों की आवाज़ थी और चिलम के धुएं के चक्र में बैठे महाकाल गिरी और नरोत्तम गिरी थे, जो कैथरीन को किसी फरिश्ते से कम नहीं लग रहे थे। इतना ज्ञान, इतनी विद्वता जिन्हें वो साधारण साधु समझ रही थी, वो किसी महाविद्यालय के प्रोफेसर से कम नहीं थे, बल्कि अधिक ही थे। घंटा भर और बैठी थी कैथरीन गुफा में। कुछ अपने बारे में भी बताइए माता, पुरोहित जी ने पूछा। पुरोहित जी, मुझे मालूम था आप ये सवाल मुझसे ज़रूर पूछेंगे और पूछना भी चाहिए। हम एक दूसरे को जान लें तभी तो आगे का सफ़र तय होगा। मैं अनमैरिड हूँ, अविवाहित, उम्र सैंतीस वर्ष, एक बेटी है मेरी सोलह वर्ष की, मैंने उसे गोद लिया है। आपकी दत्तक पुत्री? पुरोहित जी ने पूछा। जी हाँ, मैंने उसका जास्मिन नाम बदलकर आद्या रख दिया है। हिंदू अध्यात्म में आद्या शक्ति का प्रतीक है। वो आद्या कैथरीन बिलिंग के नाम से जानी जाती है। सिडनी में मेरा बुटीक है, वो भी बुटीक में फैशन डिज़ाइनिंग का काम सीख रही है। मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ। हिंदू अध्यात्म ने मुझे बहुत ज़्यादा प्रभावित किया है। दावा तो नहीं करती, पर लगभग सभी आध्यात्मिक ग्रंथों को मैंने पढ़ा है और इसीलिए संस्कृत भी सीखी मैंने। इतना तो कहूँगी कि हिंदी और संस्कृत में साहित्य का विपुल भंडार है भारत के पास। बहुत साल लगेंगे उस भंडार को पढ़ने में, लेकिन पढ़ने की प्रतिज्ञा कर ली है मैंने। इस बार तो समय नहीं है, देर से मिले आप लोग, लेकिन भविष्य में और भी बहुत कुछ आपसे जानना चाहूँगी। अब विदा चाहती हूँ। कहते हुए उठने का उपक्रम करने लगी।
कैथरीन की विद्वता से तीनों नागा संन्यासी और पुरोहित जी बहुत प्रभावित हुए। चारों उसे तंबू तक विदा करने आए। अब आपसे न जाने कब मुलाकात होगी। हम सुबह चार बजे तब के लिए पहाड़ों पर चले जाएँगे। नरोत्तम गिरी ने उदासी नहीं आने दी चेहरे पर। नरोत्तम गिरी, हम शीघ्र मिलेंगे, दुनिया इतनी भी बड़ी नहीं। कहते हुए उसने नरोत्तम गिरी के दोनों हाथ पकड़कर माथे से लगा लिए। थोड़ी देर मानो पत्ता भी नहीं खड़का, मानो थोड़ी देर के लिए सृष्टि थम गई। ये कैसा एहसास था जो नरोत्तम गिरी के लिए कैथरीन के हृदय में हो रहा था। यही शायद सृष्टि का वो चरम बिंदु है जिसमें चराचर जगत समाया हुआ है, आदि अंत से परे। वो तंबू का पर्दा उठा रही थी कि पुरोहित जी ने रोका, रुकिए माता, यह आपके लिए हमारी तरफ से, हमें याद रखना और सुबह जाने से आधे घंटे पहले जगा देना, या हम स्वयं ही जाग जाएँगे। जड़ी बूटी वाली चाय से आपका थर्मस भर देंगे। कहते हुए पुरोहित जी ने भोजपत्र पर लिखे हुए भगवत गीता के कुछ श्लोक उसे दिए। कैथरीन ने भोजपत्र माथे से लगाए और सबका अभिवादन करते हुए तंबू के अंदर प्रवेश किया। लगा जैसे तंबू में नरोत्तम गिरी पहले से मौजूद है और कह रहा है, रुक जाओ। नरोत्तम गिरी साधना में रत हो गया। हिमालय पर्वत श्रृंखला की चोटियों पर लगातार शून्य से भी कम तापमान में तप करता रहा। कई कई बार तो बर्फ से ढक जाता, जैसे ठंड के निवारण के लिए प्रकृति ने उसे बर्फ की चादर उड़ा दी हो। प्रकृति के पास भी उस समय वही तो उपलब्ध थी। मौसम बदलते रहे। बर्फ से जमी नदियां बाहर आने पर कलकल करती बहने लगीं। वादियों में खुशनुमा फूल खिले, नील कमल खिला, ब्रह्म कमल खिला। पत्थर सी देह लिए नरोत्तम गिरी ने हरिद्वार की ओर प्रस्थान किया। आश्रम चहल पहल से भरा था। कुछ नए नागा दिखाई दे रहे थे जो अभी पूर्णतया नागा रूप में नहीं थे। आश्रम की बगिया में नरोत्तम गिरी द्वारा लगाए पौधे वृक्ष बन गए थे, जिनकी डालियों पर हवन का धुआं अटका था। वो सात्विक अनुभूति से भर गया। विशाल आसमान तले वो बूंद भर, लेकिन जब इस अनुभूति को लेकर अंगड़ाई लेता है तो बाहें आसमान छूने लगती हैं। तब ध्यान यही तो सिखाता है, एक ऐसी एकाग्रता जिसमें शीशे को पिघलाने की ताकत है, पत्थर को मोम करने की ताकत है, लेकिन स्वयं को अहंकार रहित रखकर ही। इतने वर्षों के तप के बाद नरोत्तम गिरी अद्वितीय ऊर्जा लेकर आश्रम में प्रवेश कर रहा था। उसके द्वार के भीतर आते ही दो कम उम्र के नागा तेजी से उसके पास आए। प्रणाम आदरणीय नरोत्तम गिरी महंत, दैनिक कार्यों, भोजन आदि के उपरांत आपको मीटिंग कक्ष में आना है। गुरुजी आपको संबोधित करेंगे। समय पर उपस्थिति प्रार्थनीय है।
आश्चर्य हुआ नरोत्तम गिरी को, ये दोनों उसका नाम कैसे जानते हैं? नागा पंथ सचमुच विलक्षण है। स्नान, श्रृंगार, ध्यान, तप और फिर पश्चिम दिशा को लालिमा सौंपते अस्ताचलगामी सूर्य की वंदना कर नरोत्तम गिरी भोजन कक्ष में आया। उसके मित्रों का कहीं अता पता नहीं था। भोजन समाप्त कर वो सीधा गुरु जी की आज्ञा अनुसार निर्देशित कक्ष में पहुँचा तो देखा कई नागा वहाँ विराजमान थे, किंतु गुरुजी उसी से साक्षात करने को उत्सुक थे। आओ नरोत्तम, इतने वर्षों के तप साधना ने तुम्हें निखार दिया है। तब से जो ऊर्जा तुम्हें मिली है, हम उसका उपयोग करना चाहते हैं। जी, आज्ञा दें गुरुदेव। तुम्हें प्रशिक्षण केंद्र जाना होगा, नए नागाओं को प्रशिक्षित करना होगा। हालाँकि वे दो वर्ष तक यहाँ ट्रेनिंग ले चुके हैं। ये उनका संन्यास काल का आखिरी तीसरा वर्ष है। फिर वे प्रयागराज महाकुंभ में दीक्षित किए जाएँगे। जैसे तुम सर्दी, गर्मी, बरसात में खुद को ढाल चुके हो, उसी तरह नागा योद्धा तैयार करो। धर्म के कमांडो बनाओ उन्हें। जैसे तुम भरी दोपहर में तपती हुई धरती पर नंगे बदन लेटे, बारिश, बर्फ़ और आग की लपटों के सामने घंटों खड़े रहे, उन्हें भी अपने जैसा बनाओ। विषम से विषम परिस्थिति को भी मुस्कुराते हुए झेलने में पूरी तरह परिपक्व बनाओ। उन्हें तंत्र, मंत्र, योग और साधना के साथ वेदों की भी शिक्षा दो। राष्ट्र और धर्म के रक्षकों की फौज तैयार करो। देश को कभी भी हमारी ज़रूरत पड़ सकती है। नरोत्तम गिरी गुरु जी के वचनों को अंगीकार करता रहा। कहाँ जाना होगा? कर्णप्रयाग के जंगलों में सौ नौजवान नागा साधु बनने का प्रशिक्षण लेंगे। तुम्हें बीस नौजवानों की टीम को प्रशिक्षित करना है। तुम्हारे साथ चार प्रशिक्षणकर्ता और होंगे, लेकिन वे पूर्णतया दिगंबर नहीं हैं। मुझे भी एक वस्त्र धारण करने की अनुमति दें। नरोत्तम गिरी महंत ने झिझकते हुए कहा, क्या तुम श्री दिगंबर से एक वस्त्रधारी होना यानी लंगोट पहनना चाहते हो? उल्टी गंगा बहा रहे हो? सोलह वर्षों से तुम तप साधना में लीन अब शरीर की चिंता करते हो? क्षमा गुरुदेव, सभी प्रशिक्षक एक वस्त्रधारी रहेंगे इसलिए कहा, क्षमा। नरोत्तम गिरी महंत ने कानों पर हाथ लगाया और गुरुजी के अगले आदेश की प्रतीक्षा करने लगा। किंतु गुरुजी नरोत्तम गिरी के अभी अभी कहे वाक्य से विचलित थे। तो क्या नरोत्तम को अपने नग्न स्वरूप से लज्जा आती है? क्या वह नागाओं से इतर समाज में स्वयं को अनुपयुक्त पाता है? कहीं ऐसा तो नहीं कि उसे नागा पंथ में दीक्षित होने का पश्चाताप हो? गुरु जी देर तक विचारों की आंधी से गुजरते रहे, मंथन करते रहे। नरोत्तम गिरी उनके सम्मुख अविचलित खड़ा रहा। सहसा गुरुजी चेते, किन विपरीत परिस्थितियों ने तुम्हें विचलित किया बताओ नरोत्तम? नरोत्तम गिरी ने सिर झुका लिया, हृदय के भाव आँखों में छुप जाने दिए। वो गुरुजी के भव्य ललाट की चमक में खड़े रहने की हिम्मत जुटाने लगा।
स्वयं को संभालो नरोत्तम। मोह, माया, सम्मोहन, प्रेम से परे है नागा पंथ। तुमने चलना शुरू कर दिया है, इसलिए संभलना भी तुम्हें ही होगा। जाओ, सौंपे हुए कार्य को क्रियान्वित करने की दिशा में कदम बढ़ा दो। हम तुमसे सुबह इसी कक्ष में मिलेंगे। और गुरुजी उठकर चले गए। अपनी विचलित हुई अवस्था से स्वयं को निकालने का प्रयास करने लगा नरोत्तम गिरी। कैसे बताए गुरुजी को कैथरीन से हुई भेंट और फिर उसके संग बिताए उन दोनों के विषय में? थके कदमों से वो कक्ष की ओर लौट रहा था कि सामने गीतानंद गिरी आता दिखा। साढ़े तीन वर्षों बाद अपने मित्र को सामने पाकर वो सुखद अनुभूति से भर गया। गुरुजी ने बताया, तुम आ रहे हो और प्रशिक्षण केंद्र में हम साथ ही चलेंगे। बीस रंगरूट मेरे भी जिम्मे हैं। ये तो कहो, इतने वर्षों कहाँ थे तुम? गीतानंद गिरी के साथ चलते हुए नरोत्तम गिरी अपने कक्ष में आ गया। गला सूख रहा था। कमंडल में रखे शीतल जल को पीते हुए उसे तरावट का अनुभव हुआ। गीतानंद गिरी ने भी पानी पीकर बताया कि वह कंचनजंघा की चोटियों पर तप करते हुए मानो भोले भंडारी से साक्षात्कार की अनुभूति से लबालब रहा। तप के वे दिन उसके जीवन के सबसे खुशनुमा दिन थे। और तुम नरोत्तम? हम तो भोजवासा में थे। भोजवासा की गुफा में हमारी मुलाकात ऑस्ट्रेलियन महिला कैथरीन बिलिंग से हुई, जो नागाओं पर जानकारी इकट्ठी करने भारत आई थी। वो मुझे नायक के रूप में लेकर नागाओं पर उपन्यास लिख रही है। उसने मेरे नागा रूप को चुनौती दी है, ललकारा है। अच्छा, वैसे है तो ये खुशखबरी। हम नागाओं पर कोई विदेशी महिला लिख रही है, ये बड़ी बात है। ये सब विदेशी महाकुंभ में देखने मिल जाते हैं। ये भी इनका दीवानापन है। नहीं, वो दीवानगी नहीं थी उसकी, वो महाविदुषी और अपनी सोच में ठहरी हुई महिला है। मैं उसके सामने स्वयं को बौना महसूस कर रहा था। ऐसे ऐसे तर्क थे उसके जिनका कोई काट ना था। मैंने ऐसी महिला अपने जीवन में पहली बार देखी है। ये कहते हुए नरोत्तम गिरी स्वर्गिक आनंद से भर उठा। गीतानंद गिरी ने उसके मुखमंडल पर पूरे विश्व बल्कि पूरे ब्रह्मांड के लिए एक अद्भुत तेज देखा, जिसे पाने के लिए शायद वो तीन वर्षों तक हिमालय की चोटियों पर संधान करता रहा। अब वो पहले जैसा नरोत्तम नहीं रहा। कैथरीन से प्रथम मिलन की अब तक की उसकी यात्रा मानो पहाड़ों, जंगलों, नदियों, समंदरों, झरनों, यहाँ तक कि क्षितिज की मिलन रेखा तक को स्पर्श करती अभी भी अधूरी सी लग रही है। नरोत्तम गिरी अब प्रौढ़ हो चुका है। तप साधना से उसका गौर वर्ण, उन्नत ललाट और भी अधिक देदीप्यमान हो चुका है। गीतानंद गिरी कैथरीन के बारे में विस्तार से जानना चाहता था।
लेकिन उस रात वे दोनों प्रशिक्षण के नियमों, प्रक्रियाओं आदि पर विचार विमर्श करते रहे। गुरुजी ने उन पर भरोसा किया है। प्रशिक्षण केंद्र भी नया खुला है। नागाओं की संख्या भी तेज़ी से बढ़ती जा रही है और रुझान अधिक है। हालाँकि अब वो प्राचीन समय नहीं रहा जब नागाओं का युद्ध कौशल देश की राजनीति पर कमान रखता था। अब अत्यंत स्वर्णिम समय था। अब तो अखाड़े ही इतने बढ़ गए। पहले सात हुआ करते थे, अब तेरह हो गए। अब तो नागा साधु राजनीति में भी सक्रिय भूमिका निभाते हैं। लैपटॉप, मोबाइल भी रखने लगे हैं। गुरुजी भी उन्हें कल मोबाइल, लैपटॉप देंगे। पल पल प्रशिक्षण केंद्र की जानकारी होनी चाहिए। जिन कठिन प्रक्रियाओं से गुजर कर नरोत्तम गिरी और गीतानंद गिरी नागा हुए हैं, उनमें भी इजाफा हुआ है। अब तो उन्हें कर्तव्य भी सिखाए जाएँगे। अपनी इंद्री पर छड़ी बांधकर तलवार साधना, चलती गाड़ी इंद्री में बंधी रस्सी से रोकना आदि। सुबह गुरुजी ने सभी प्रशिक्षकों को मोबाइल और लैपटॉप देते हुए महत्वपूर्ण आदेश दिए। प्रशिक्षण केंद्र से प्रतिदिन की सूचनाएँ गुरुजी ने नियम पूर्वक भेजने को कहा। आप सब ईश्वर की ओर अग्रसर होने की चाह रखने वाले मानव मात्र के सेवक समझें स्वयं को। ये समझें कि ईश्वर एक गुरुतर कार्य आपके हाथों कराने जा रहा है। यह सनातन धर्म की रक्षार्थ ही नहीं, बल्कि देश की रक्षा के लिए भी आवश्यक है। स्वयं पर नियंत्रण रखते हुए अपने शिष्यों को भी नियंत्रण रखना सिखाएँ। आप जो पौध तैयार करेंगे वह भविष्य का वटवृक्ष होगा, जिसकी छाया में और भी सैकड़ों नई पौध तैयार होंगी। सावधान रहें। बम बम भोले। सभी ने एक स्वर में नारे लगाए, बम बम भोले। गुरुजी ने आशीर्वाद दिया, जाइए, अपने लक्ष्य में सफल होकर लौटे। सामान जीप में लादा जा चुका था। आश्रम से विदा लेते हुए नरोत्तम नागा नए मार्ग की ओर प्रस्थान कर रहा था, अपने सभी प्रशिक्षक साथियों सहित। उपन्यास की कहानी जारी रहेगी क्रमशः अगले भाग नौ में।